Hello children, hello all of you. Today we will going to start chapter 13. ठीक है, आज हम आपका चैप्टर 13 पढ़ने वाले हैं। ये आपकी RBSE class fifth English का तेरहवा चैप्टर है। ठीक है, आपका अध्याय तेरह है ये। ठीक है, आपकी RBSE class fifth English का चैप्टर 13 है। ठीक है, इससे पहले कि अगर आपने चैप्टर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ आपको सारे चैप्टर मिल जाएंगे। ठीक है, सारे चैप्टर के मैंने दो दो पार्ट कराए हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने स्टोरी डिस्कस की थी और सेकंड में हमने क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी की थी। ठीक है, तो दोनों पार्ट आप देख लेना। ये वाला चैप्टर क्योंकि छोटा है तो इसमें चा-, इसी चैप्टर में एक ही वीडियो में आपका चैप्टर और क्वेश्चन आंसर एक्टिविटी सब हो जाएंगी। ठीक है, क्योंकि ये छोटा चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। चलिए, name of this chapter firefly. ठीक है, firefly in my room. Room किसको बोलते हैं? कमरे को। फायरफ्लाई बोलते हैं जुगनू को। ठीक है, कभी आपने जुगनू का नाम सुना हो या देखा हो, जो जुगनू एक तरह का इंसेक्ट होता है, एक कीड़ा होता है जो कि रात के समय में जगमगाता रहता है। ठीक है, जैसे तारे आपने देखे ना, स्टार्स, उनकी जैसे रोशनी होती है, उसी तरह तारों की रोशनी की तरह ही जुगनू भी की भी लाइट होती है। ठीक है, वो भी लाइट डिस्प्ले करता है, तो वो भी रात के समय क्या करता है, जगमगाता रहता है। ठीक है, उसके अंदर से लाइट डिस्प्ले होती रहती है। माई मतलब मेरा, ठीक है, तो मेरे रूम में जुगनू। ठीक है, तो ये स्टोरी जुग-, जुगनू के बारे में है, जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। चलिए देखते हैं। यहाँ आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। पूछा गया है फर्स्ट में चिल्ड्रन, चिल्ड्रन किसको बोलते हैं? बच्चों को। Children, you must be scared of insect. ठीक है, स्कैर्ड का मतलब क्या होता है? स्कैर्ड का मतलब होता है डरना या भयभीत होना। ठीक है, S C A R E D, scared का मतलब होता है डरना या भयभीत होना। इंसेक्ट बोलते हैं कीड़ों को। ठीक है, छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं? इंसेक्ट बोलते हैं। तो चिल्ड्रन, बच्चों, do you must scared of insect. ठीक है, आप भी निश्चित रूप से कीड़ों से डरते होंगे। तो अगर आपको कीड़ों से डर लगता है तो आप बताएंगे कि यस, और अगर नहीं लगता है तो नो कर देंगे। ठीक है, तो बच्चों, अब जो छोटे बच्चे होते हैं उनको कीड़ों से डर लगता है, तो बच्चों को कीड़ों से अवश्य ही डर लगता होगा। ठीक है, क्योंकि मस्ट यूज हुआ है, मस्ट की वजह से होगा जरूर ही। ठीक है, निश्चित रूप से अवश्य बच्चों को कीड़ों से डर लगता होगा। ठीक है, बी का मतलब होता है होना।
तो कीड़ों से अगर बच्चे, छोटे बच्चे तो ज़रूर डरते हैं, आप अगर बड़े हो गए हैं थोड़े, क्योंकि आप फिफ्थ क्लास में पहुँच गए हैं तो हो सकता है आपको डर ना लगता हो, ठीक है? पर छोटे बच्चों को तो लगता है कीड़ों से डर। तो आप क्या लिखेंगे इसका आंसर? यस, ठीक है? आप लिखेंगे फर्स्ट का answer yes, we are scared of insect, ठीक है? कीड़ों से डर लगता है, हमें कीड़ों से डर लगता है। हाँ, यस मतलब हाँ, we are scared in scared of insect, ठीक है? हाँ, हमें कीड़ों से डर लगता है। और अगर नहीं आपको, आप अगर नहीं डरते हैं, आप अगर नो में आंसर करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे नो करके बस छोड़ देंगे, आपका आंसर कंप्लीट है, आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप नो करके भी छोड़ सकते हैं अगर आप नो में आंसर करना चाहते हैं तो, ठीक है। Then second, is there anyone who is not, ठीक है, इज देयर एनी वन, क्या कोई ऐसा है जिसे कीड़ों से डर नहीं लगता है, ठीक है। Do you know, no मतलब ये is there any one, any one का मतलब होता है कोई भी, ठीक है। एनी वन का मतलब क्या होता है, कोई भी। क्या कोई भी ऐसा है हु इज नॉट, ठीक है, यहाँ पे हु इज नॉट के आगे नहीं है लिखा हुआ है, तो इसके आगे इसका मतलब क्या होगा कि क्या ऐसा कोई है जिसे कि कीड़ों से डर ना लगता हो, ठीक है। क्या ऐसा कोई है जो कीड़ों से ना डरता हो। तो अगर कोई ऐसा है जो कीड़ों से नहीं डरता है तो आप बताएँगे कि नहीं, ठीक है, कि सभी को डर लगता है या किसी को भी डर नहीं लगता है। तो आपकी क्लास में अगर कोई ऐसा बच्चा है कि उसे कीड़ों से डर नहीं लगता है तो आप क्या बताएँगे, यस। और अगर ऐसा कोई बच्चा नहीं है जिसे कीड़ों से डर ना लगता हो तो फिर आप क्या कहेंगे, नो, ठीक है। तो जब आप नो करेंगे इसका आंसर, आप या यस या नो में इसका आंसर सिर्फ आपको देना है। तो अगर किसी बच्चे को कीड़ों से डर नहीं लगता है तो आप यस कर देंगे, वरना नो करेंगे, ठीक है, कीड़ों से, क्योंकि किसी न किसी इंसेक्ट से सभी बच्चों को डर लगता है, तो आप यहाँ नो कर देंगे, ठीक है। Third is do you know, क्या आप जानते हैं, there is an insect which will not scare you, ठीक है। डू you know, क्या आप जानते हैं, डू you know का मतलब क्या होता है, क्या आप जानते हैं, देयर इज एन इंसेक्ट, ठीक है, कि एक ऐसे कीड़े के बारे में कि एक ऐसा भी कीड़ा है, इंसेक्ट कहते हैं कीड़े को, which is not scared you, जो आपको नहीं डराता है। क्या आप किसी ऐसे कीड़े के बारे में जानते हैं जो आपको ना डराता हो, ठीक है। तो अगर आप जानते हैं तो आप यस लिखेंगे, नहीं जानते हैं तो आप नो लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है क्या कोई ऐसा कीड़ा है जिसके बारे में जो कि आपको ना डराता हो, स्केयर्ड कहते हैं, स्केयर्ड मतलब डराना, ठीक है। इंसेक्ट कहते हैं कीड़े को।
ठीक है, नो मतलब नहीं। तो अगर इसका आंसर भी आपको यस या नो में देना है, यस में अगर आप देते हैं तो आपको कुछ बताना होगा, नो में देते हैं तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप अगर आप कुछ बताना चाहते हैं तो बताइए, नहीं तो आप नो या यस या नो करके छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो आंसर में अगर आप नो करते हैं तो वी डोंट नो, मुझे हम नहीं जानते। वी मतलब हम, डोंट मतलब नहीं, नो मतलब जानना, हम नहीं जानते अबाउट एनी सच इंसेक्ट, हम ऐसे किसी भी कीड़े के बारे में नहीं जानते हैं, ठीक है। नो मतलब नहीं, वी डोंट नो हम नहीं जानते हैं अबाउट एनी सच इंसेक्ट, हम ऐसे किसी भी कीड़े के बारे में नहीं जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप एस या नो करके भी छोड़ सकते हैं, वो भी आपका आंसर सही होगा, ठीक है। आप यहाँ पे एस आपके हिसाब जो आपको ठीक लगता है या फिर नो करके भी आप इसे छोड़ सकते हैं, ठीक है। इस तरह के आंसर जिससे तरह जो क्वेश्चन होते हैं उनमें यस नो टाइप के ये क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। चलिए, which is it, let's read about it, ठीक है। चलो अब इसके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। चलो अब इसके बारे में पढ़ते हैं। विच इज इट का क्या मतलब होता है, यह क्या है, ठीक है। या जो भी हमने अभी देखा था उसके बारे में अब हम आगे और पढ़ेंगे और जानेंगे, ठीक है, कि इसका क्या मतलब होता है। तो which is it, let's read about its, चलो इसके बारे में अब पढ़ते हैं। लास्ट नाइट, ठीक है, लास्ट नाइट का मतलब क्या होता है, पिछली रात, ठीक है। लास्ट नाइट का मतलब पिछली रात, नाइट का मतलब रात होता है, लास्ट का मतलब पिछली, तो पिछली रात, ठीक है, जो बीत चुकी है। एज आई ले, ले मतलब लेटे होना या पड़े होना, एज आई ले स्लीपलेस, अनिंद्रा में, जिसे स्लीपलेस का मतलब क्या होता है, नींद ना आना, ठीक है। स्लीपलेस मतलब नींद ना आ रही हो और आप ऐसे ही लेटे हो, तो बता रहे हैं कि पिछली रात क्या था कि हम अनिंद्रा में लेटे हुए थे, हमें नींद नहीं आ रही थी। इन द समर डार्क, ठीक है, और डार्क मतलब अंधेरा, ठीक है, अंधेरी ग्रीष्म ऋतु का अंधेरा था, ठीक है, ग्रीष्म ऋतु गर्मी को बोलते हैं, गर्मी के समय का अंधेरा था और हम स्लीपलेस, मैं स्लीपलेस लेटा हुआ था, मुझे नींद नहीं आ रही थी। With window open to invite a breeze, ठीक है, विद विंडो, विंडो किसको बोलते हैं, खिड़की को, ठीक है, खिड़की को खोल दिया मैंने, ओपन मतलब खोल देना, किस लिए खोल देना किया था, इनवाइट करने के लिए। इनवाइट का मतलब क्या होता है, आमंत्रित करना, ठीक है। इनवाइट का मतलब क्या होता है, आमंत्रित करने के लिए, किसको, ब्रीज को, ठीक है। ब्रीज किसको बोलते हैं, ब्रीज मतलब होता है ठंडी ठंडी हवा, ठीक है, ठंडी ठंडी हल्की सी हवा जो आती है, तो हल्की ठंडी हवा आने के लिए मैंने खिड़की को खुला छोड़ दिया।
Softly a firefly flew in and circled around the room, twinkling at me from door or bell or ceiling, never long in one place. ठीक है, क्या मतलब हुआ? सॉफ्टली, सॉफ्टली का मतलब क्या होता है? बिल्कुल जेंटली, ठीक है, सॉफ्टली का मतलब होता है जेंटली या फिर सॉफ्ट बिल्कुल जो हो, या फिर आप सौम्यता से कह सकते हैं, ठीक है। तो softly a flying, fire flying flew, flew मतलब उड़ता हुआ, ठीक है, फ्लू मतलब उड़ के, और फायर फ्लाई कहते हैं जुगनू को। एक जुगनू धीरे से उड़ता हुआ, सौम्यता से उड़ता हुआ, इन, इन मतलब अंदर आ गया, खिड़की से वो अंदर आ गया उड़कर, ठीक है। एंड सर्कल्ड, सर्कल्ड कहते हैं गोल गोल, ठीक है, सर्कल्ड राउंड, और वो गोल गोल घूमने लगा ऐसे सर्कल्ड में, ठीक है, सर्कल्ड राउंड, राउंड मतलब गोल गोल, और द रूम, रूम में वो घूमने लगा चारों तरफ, twinkling at me from floor and wall, और सीलिंग, सीलिंग कहते हैं छत को, वॉल कहते हैं दीवारों को, और फ्लोर कहते हैं जमीन को, ठीक है, फर्श को, ठीक है। तो वो दीवालों में कभी वो दीवार पर बैठता तो कभी वो छत पर जाता, और चारों तरफ घूम घूम के वो मुझे ट्विंकलिंग करने लगा, वो मुझे रोशनी दिखाने लगा, ठीक है, टिमटिमाने लगा चारों तरफ, ठीक है। उस, उसकी ट्विंकलिंग, उसकी टिमटिमाहट, टिमटिमाहट मुझे दिखाई देने लगी, ठीक है, मेरे आस, आसपास रोशनी होने लगी। Never long in one place, वो कभी भी एक स्थान पर ज़्यादा समय तक नहीं ठहरता। नेवर मतलब कभी नहीं, लॉन्ग का मतलब होता है ज़्यादा समय तक, in one place, one place मतलब एक स्थान पर, वो कभी भी एक स्थान पर ज़्यादा समय नहीं ठहरता। वो चारों तरफ क्योंकि घूम रहा था, कभी वो दीवार पर जाता तो कभी फर्श पर तो कभी छत पर। सीलिंग कहते हैं छत को, वॉल कहते हैं दीवार को, फ्लोर कहते हैं फर्श को, ठीक है। But lighting up little space, ठीक है, लेकिन वो क्या कर रहा था, अपनी लाइटिंग हर जगह जगह वो अपनी लाइटिंग बिखेर रहा था, अपनी रोशनी को वो हर छोटे छोटे प्लेस पर, स्थान पर अपनी रोशनी को बिखेर रहा था, ठीक है। लाइटिंग अप लिटिल स्पेस का मतलब होता है छोटी जगहों को वो रोशन कर रहा था, ठीक है। लिटिल स्पेस का मतलब होता है छोटी जगह, ठीक है। लिटिल स्पेसेस मतलब छोटी छोटी जगह या छोटी जगह, तो छोटी, लिटिल का मतलब छोटा होता है, स्पेसेस कहते हैं जगह को, ठीक है, स्पेस जगह कहते हैं, यहाँ एस लगा हुआ है इसलिए कई सारी जगह, ठीक है।
हर छोटी छोटी जगह वो अपनी रोशनी बिखेर रहा था। लाइटिंग अप मतलब वो रोशनी बिखेर रहा था, ठीक है? छोटी छोटी जगह पर वो रोशनी बिखेर रहा था। A friendly presence friendly presence का मतलब क्या होता है? मित्रवत, ठीक है? उपस्थिति प्रेजेंस कहते हैं उपस्थिति को और फ्रेंडली मतलब मित्रवत, ठीक है? उसकी मित्रवत उपस्थिति डिस्पेलिंग डिस्पेलिंग का मतलब क्या होता है? दूर करना, ठीक है? डिस्पेलिंग का मतलब होता है दूर करना। उसकी मित्रवत उपस्थिति जो थी वो दूर कर रही थी। The settled gloom of an unhappy day, ठीक है? वो सेटल्ड जो स्थिर रूप से, ग्लूम किसको बोलते हैं? उदासी को, ठीक है? मेरी स्थायी रूप से जो उदासी थी ऑफ एन अनहैप्पी डे, ठीक है? पूरे जो, पूरे दिन का जो मेरा दुख था, ठीक है? मेरे पूरे दिन, अनहैप्पी कहते हैं दुख को, ठीक है? डे मतलब दिन का, जो मेरे दिन का पूरा दुख था वो मेरे और पूरे दुख को वो दूर कर रहा था। वो मेरे दुख को, मेरे कष्ट को, उसकी प्रेजेंस, उसकी उपस्थिति, उसकी फ्रेंडली उपस्थिति मेरे पूरे दिन के दुख को दूर कर रही थी, ठीक है? तो डिस्पेलिंग का मतलब होता है दूर करना। सेटल्ड ग्लूम, ग्लूम का मतलब होता है, हाँ, ग्लूम का मतलब होता है उदासी, ठीक है? उदासी को दूर करना। सेटल्ड मतलब जो स्थायी हो चुकी थी, एक ऐसी उदासी जो कि स्थायी हो चुकी थी, वो पूरे दिन से चली आ रही थी, मेरा मेरा दुख, मेरी उदासी पूरे दिन से चली आ रही थी, उसे वो इस तरह से दूर कर रहा था। And after I had gone, ठीक है, और कुछ और फिर इसके बाद उसने ऐसा किया, इसके बाद वो वहाँ से चला गया, ठीक है। आफ्टर मतलब बाद में, इट हैड गॉन मतलब वो जा चुका था, वो चला गया, ठीक है। I left the window open, मैंने खिड़की खुली रखी। लेफ्ट मतलब ये लीव का पास्ट फॉर्म है, लेफ्ट मतलब छोड़ देना, द विंडो कहते हैं खिड़की को, ओपन मतलब खुली, मैंने खिड़की को खुला छोड़ दिया। जस्ट इन केस, किस लिए खुला छोड़ दिया खिड़की को? ये सोचकर, जस्ट इन केस कि शायद इट शुड रिटर्न, ठीक है, शायद वो फिर से वापस आ जाए या शायद वो फिर से वापस आना चाहे, ठीक है, उसके वापस आने की उम्मीद से मैंने खिड़की को खुला छोड़ दिया, ठीक है। तो ये कहानी थी, स्टोरी यहाँ पे ख़त्म होती है। ये स्टोरी किसकी थी? ये एक जुगनू के बारे में कहानी थी, ठीक है, फायरफ्लाई की स्टोरी थी। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। आप एक दो बार वीडियो को सुनेंगे तो आपको लर्न हो जाएगी।
अब आपको कुछ यहाँ पे हार्ड वर्ड दिए गए हैं जो स्टोरी में आए थे अभी आपकी। फायरफ्लाई, फायरफ्लाई किसको कहते हैं? जुगनू को। छोटे छोटे इंसेक्ट होते हैं जो जगमगाते रहते हैं, अपनी रोशनी को डिस्प्ले करते रहते हैं, जैसे कि सेम स्टार की तरह, सेम आसमान में जैसे तारे होते हैं, इनकी तरह ये जुगनू भी अपनी रोशनी बिखेरते रहते हैं, ठीक है। तो फायरफ्लाई कहते हैं जुगनू को। आ फ्लाइंग इंसेक्ट, एक उड़ने वाले, उड़ने वाले जो कीड़े होते हैं, फ्लाइंग इंसेक्ट, फ्लाइंग मतलब उड़ने वाले कीड़े, विद अ टेल, जिनकी पूंछ होती है, ठीक है, अपनी टेल के साथ, टेल कहते हैं पूंछ को, ठीक है। दैट साइंस, इनकी जो पूंछ होती है वो चमकती रहती है, इनकी पूंछ से रोशनी निकलती रहती है, ठीक है। साइंस इन द डार्क, अंधेरे में, अंधेरे में इनकी पूंछ से रोशनी साइन करती रहती है, चमकती रहती है। इन्हें क्या कहते हैं? फायरफ्लाई या फिर जुगनू कहा जाता है फायरफ्लाई को। स्लीपलेस, स्लीपलेस का मतलब क्या होता है? विदाउट स्लीप, ठीक है, बिना निंदा का, बिना नींद आए, ठीक है। स्लीपलेस का मतलब होता है विदाउट स्लीप, यानी कि बिना नींद आए, ठीक है। विदाउट स्लीप का मतलब क्या होता है? बिना नींद आए। स्लीपलेस, स्लीपलेस का मतलब होता है विदाउट स्लीप, यानी कि जब नींद नहीं आती है किसी को तो कहते हैं उसे नींद नहीं आ रही, वो स्लीपलेस है, ठीक है, तो बिना नींद आए। ब्रीज, ब्रीज का मतलब क्या होता है? ब्रीज का मतलब होता है आ लाइट विंड, मंद हवा, ठीक है। विंड कहते हैं हवा को, लाइट मतलब हल्की सी, मंद सी, तो ब्रीज का मतलब क्या है? लाइट, लाइट विंड या मंद हवा। सॉफ्टली, सॉफ्टली का मतलब क्या होता है? सॉफ्टली का मतलब है जेंटली या हल्के से, ठीक है। सॉफ्टली का मतलब क्या है? जेंटली या फिर हल्के से। इनकी स्पेलिंग भी आप साथ साथ लर्न करेंगे ताकि स्पेलिंग आपको साथ में लर्न हो जाए अच्छे से, ठीक है। स्पेलिंग आपको बोल बोल के लर्न करनी है इनकी। तो सॉफ्टली मतलब हल्के से, जेंटली। सर्कल, सर्कल कहते हैं गोले को गोल गोल घूमना, ठीक है। सर्कल का मतलब क्या होता है? गोल गोल घूमना। टू मूव इन सर्कल, ठीक है, गोले में घूमना या स्पेशली इन द एयर या हवा में घूमना, ठीक है। स्पेशली इन द एयर या फिर हवा में घूमना या गोले में घूमना। ट्विंकल, ट्विंकल का मतलब क्या होता है? To shine with a light, ठीक है। ट्विंकल का मतलब होता है साइन करना, साइन का मतलब होता है चमकना, ठीक है। विद अ लाइट, लाइट में रोशनी चमकना, रोशनी के साथ चमकना। That keeps changing from bright to faint, ठीक है, जो टिमटिमाते रहते हैं, ट्विंकलिंग कहते हैं टिमटिमाते रहने को, जो कि लाइट अपनी लाइट को चेंज करते रहते हैं, उनकी लाइट चेंज होती रहती है और वो चमकते रहते हैं, ठीक है।
यहाँ पे फेंट का मतलब फेंट का मतलब वैसे होता है बेहोशी, ठीक है? फेंट का मतलब होता है बेहोशी वैसे। ब्राइट मतलब चमक। सीलिंग सीलिंग किसको बोलते हैं? छत को, ठीक है? छत नीचे से नीचे से ऊपर देखते हो ना अपनी छत को। तो the top inside surface of the room room के आपके कमरे का जो टॉप सरफेस होता है, सबसे ऊपर जो छत दिखाई देती है, उसे कहते हैं सीलिंग, ठीक है? फ्रेंडली प्रेजेंस फ्रेंडली प्रेजेंस का मतलब क्या है? Here for a firefly who appears friendly toward the poet ठीक है? कवि के अनुसार जो जुगनू की मित्रवत उपस्थिति, कवि कहते हैं कि जब जिस कवि का कहना है कि जुगनू की मित्रवत उपस्थिति को वो उसकी फ्रेंडली प्रेजेंस कह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है? डिस्पेल डिस्पेल का मतलब क्या होता है? दूर करना। डिस्पेल मतलब दूर करना। टू मेक अ फीलिंग या बिलीफ, ठीक है? फीलिंग कहते हैं एहसास को, ठीक है? बिलीव कहते हैं विश्वास को, ठीक है? एक ऐसी फीलिंग या एक ऐसा विश्वास गो अवे या डिसअपियर, ठीक है? जो दूर करने वाला हो या डिसअपियर। डिसअपियर का मतलब भी हो जाता है गायब हो जाना। डिसअपियर का मतलब क्या होता है? गायब हो जाना, ठीक है? तो एक ऐसा विश्वास या एक ऐसा ऐसी फीलिंग जो कि गो अवे, जो दूर करती हो या डिसअपियर करती हो, उसे कहते हैं डिस्पेल, ठीक है? दूर करना। ग्लूम, ग्लूम का मतलब होता है निराशा। आ फील, आ फीलिंग एक ऐसा एहसास, फीलिंग कहते हैं एहसास को, ऑफ सैडनेस, एक ऐसी फीलिंग जो दुखद हो, ठीक है? एक ऐसी फीलिंग जो दुखद हो, सैडनेस सैडनेस कहते हैं दुखद को, ठीक है? उसे कहते हैं ग्लूम। आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए इसकी एक्टिविटी भी इसी वीडियो में कर लेते हैं ताकि ये इसी वीडियो में चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाए। एक्टिविटी फर्स्ट में आपसे पूछा गया है कि state whether the following statement, यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, ट्रू या फॉल्स, आपको बताने हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं जिन्हें आपको बताना है कि ये सही है या गलत है, ठीक है। तो first is a firefly came into the room through the door. क्या फायरफ्लाई, क्या जुगनू रूम के अंदर आया था, कमरे में आया था, थ्रू द डोर, ठीक है। डोर किसको बोलते हैं? डोर का मतलब है दरवाजे, ठीक है। क्या जो जुगनू था वो दरवाजे के माध्यम से कमरे में आया था? तो ये तो गलत है क्योंकि जो जुगनू था वो दरवाजे से नहीं आया था, वो खिड़की से आया था, वो विंडो से आया था। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, फॉल्स कर देंगे। फॉल्स के लिए आप एफ लिख इसको एफ लिख दीजिएगा, ठीक है। Second is Firefly sat on the ceiling of the room for a long time. ठीक है, जो फायरफ्लाई था, जुगनू, फायरफ्लाई किसको बोलते हैं? जुगनू को सेट मतलब बैठा हुआ था सीलिंग पर, यानी कि छत पर बैठा हुआ था, रूम की, कमरे की छत पे बैठा हुआ था, फॉर अ लॉन्ग टाइम, लंबे समय तक। तो ये बात तो गलत है क्योंकि वो रूम की छत पर लंबे समय नहीं बैठा था, वो तो चारों तरफ घूम रहा था। ठीक है, कभी वो फर्श पे बैठता था, कभी वो दीवार पर बैठता था, है ना, तो इसलिए वो लंबे समय कहीं भी नहीं ठहरा, इसलिए ये बात भी गलत है। तो गलत के लिए आप क्या करेंगे? फॉल्स करेंगे। ठीक है, next is the boy was sleeping when the fire, uh, firefly came into the room. जब फायरफ्लाई, जब, uh, जब फायरफ्लाई जो था, जुगनू था, जब उसने कमरे में प्रवेश किया, ठीक है, केम मतलब आना, इनटू द रूम, जब वो रूम के अंदर आया, जब वो कमरे के अंदर आया, जुगनू जब कमरे के अंदर आया, तब क्या बच्चा जो बॉय था, लड़का था, क्या वो सो रहा था? स्लीपिंग मतलब सोना, ठीक है, तो क्या लड़का तब सो रहा था? तो ये बात तो गलत है। जब जुगनू कमरे में आया तो लड़का जाग रहा था, वो स्लीपलेस था, उसे नींद नहीं आ रही थी। ठीक है, तो ये बात भी गलत है। तो आप यहाँ क्या करेंगे? फॉल्स करेंगे। इस स्टोरी को आप अच्छे से एक दो बार वीडियो को देखेंगे तो आपको ये सारे क्वेश्चन याद हो जाएँगे। ठीक है, next is answer the following question. अब यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आपको आंसर करने हैं। ठीक है, तो first is why did the boy leave the window of his room open at night. ठीक है, वाई, वाई मतलब क्यों, ठीक है, बच्चे ने, लड़के ने, लीव मतलब छोड़ दी, ठीक है, विंडो कहते हैं खिड़की को, लड़के ने खिड़की को खुला क्यों छोड़ दिया। ठीक है, कमरे की, रूम कहते हैं कमरे को, ओपन मतलब खुला, नाइट, एट नाइट मतलब रात में, रात में लड़के ने खिड़की को खुला क्यों छोड़ दिया। तो उसने खिड़की को खुला किस लिए छोड़ा था? कि ठंडी ठंडी हवा अंदर आ सके, इसलिए खिड़की को खुला छोड़ा था। ठीक है, तो आप इसका आंसर क्या करेंगे? इसका आंसर आप लिखोगे फर्स्ट का, ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, फर्स्ट का आंसर आप लिखेंगे the boy left window of his room. ठीक है, बच्चे ने, लड़के ने अपने रूम की खिड़की खुली रखी थी, ओपन एट नाइट, रात में, टू इनवाइट अ ब्रीज। ठीक है, आमंत्रित करने के लिए, इनवाइट मतलब आमंत्रित करने के लिए, ब्रीज कहते हैं मंद मंद हवा को। ठीक है, कि उसने अपनी खिड़की क्यों खुली रखी थी अपने कमरे की, ताकि हल्की ठंडी हवा उसके कमरे में आ सके। ठीक है, लेफ्ट मतलब, लेफ्ट मतलब छोड़ देना, लेफ्ट का मतलब क्या होता है? छोड़ना। ठीक है, ये लीव का पास्ट फॉर्म होता है, लीव का मतलब भी छोड़ना होता है। विंडो कहते हैं खिड़की को, खिड़की को लड़के ने खुला छोड़ दिया, ऑफ हिज रूम, अपने रूम की, अपने रूम की खिड़की को उसने ओपन छोड़ दिया, खुला रखा था एट नाइट रात में टू इनवाइट अ ब्रीज ठीक है? ठंडी मंद मंद हवा को आमंत्रित करने के लिए, ठीक है? ताकि ठंडी हवा उसके कमरे में आ सके, ठीक है? तो फ़र्स्ट का यह आंसर है। आप वीडियो को होल्ड डाउन करेंगे और इन सभी के आंसर को आपको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है, ठीक है? ताकि आप उन्हें याद कर सकें। Second is how did firefly light up little space how did का मतलब कैसे, ठीक है? How did Firefly जो जो जुगनू था वो किस तरह से हर छोटे छोटे स्थान को रोशन कर रहा था। लाइट अप मतलब रोशन करना। लाइट अप का मतलब क्या है? रोशन करना। लिटिल स्पेसेस छोटे छोटे स्थानों को। किस तरह से जुगनू छोटे छोटे स्थानों को रोशन कर रहा था? तो वो कैसे छोटे छोटे स्थानों को रोशन कर रहा था? चारों तरफ़ घूम घूम के वो अपनी रोशनी बिखेर रहा था। तो आप क्या लिखेंगे इसका answer? The firefly lighted up, ठीक है, लिटिल स्पेसेस बाय ट्विंकलिंग, ठीक है, टिमटिमा कर, ठीक है, टिंकलिंग का मतलब क्या है? टिमटिमा कर and circle round the room, ठीक है, कैसे कर रहा था? जो चम, जो फायरफ्लाई था, जुगनू था, ठीक है, फायरफ्लाई लाइटेड अप, फायरफ्लाई रोशन कर रहा था लिटिल प्लेसेस, छोटे छोटे स्थानों को, फायरफ्लाई छोटे छोटे स्थानों को रोशन कर रहा था। वाई ट्विंकलिंग, कैसे? टिमटिमा के, ठीक है, टिमटिमा कर और सर्कलिंग अराउंड और रूम, रूम में चारों तरफ़ घूम घूम कर, वो चारों तरफ़ घूम घूम कर और टिमटिमा कर कमरे के छोटे छोटे स्थानों को रोशन कर रहा था, ठीक है। कौन कर रहा था? जुगनू, ठीक है। तो जुगनू टिमटिमाते हुए तथा कमरे में गोल गोल घूमते हुए छोटे छोटे स्थानों को रोशन कर रहा था, ओके। तो इसका आंसर आप लिख लेंगे। कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है। और आप इसको अगर आप नए हैं वीडियो चैनल पे तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी वीडियो टाइम से मिलते रहें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो पड़े उनकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे, ओके। थर्ड इज, अब थर्ड में आपसे क्या पूछा गया है, why did boy call firefly a friendly presence, ठीक है। बच्चे ने, लड़के ने जो जुगनू को क्यों मित्रवत उपस्थिति के लिए कहा था, उस बच्चे ने क्यों कहा था कि जो जुगनू है उसकी मित्रवत उपस्थिति है, ठीक है। वाई मतलब क्यों, वाई कॉल्स क्यों बच्चे ने पुकारा था, लड़के ने पुकारा था फायर फ्लाई, फायर फ्लाई को, जुगनू को, जुगनू को बच्चे ने क्यों पुकारा था मित्रवत उपस्थिति के लिए, फ्रेंडली प्रेजेंस के लिए, ठीक है। बच्चे ने जुगनू को फ्रेंडली प्रेजेंस के लिए क्यों पुकारा था, मित्रवत उपस्थिति के लिए क्यों पुकारा था? तो क्यों पुकारा था? क्योंकि जुगनू जो था वो बच्चे की उदासी को दूर कर रहा था, ठीक है। आप क्या देंगे इसका आंसर कि इस ये थर्ड है, थर्ड का आंसर आपको देना है। थर्ड का आंसर आप लिखोगे the boy called the firefly, जो बच्चा था, लड़का था, वो फायरफ्लाई जुगनू को पुकार रहा था और फ्रेंडली प्रेजेंस मित्रवत उपस्थिति के लिए, बिकॉज, बिकॉज मतलब क्योंकि, it dispelled his settled gloom, ठीक है। ग्लूम किसको बोलते हैं? ग्लूम का मतलब होता है निराशा या उदासी, सेटल्ड मतलब जो स्थायी हो चुकी थी, ठीक है। लड़के की जो निराशा थी वो स्थायी हो चुकी थी, उसे वो दूर कर रहा था। डिस्पेल्ड मतलब दूर करना, ठीक है। डिस्पेल्ड का मतलब क्या है? दूर करना, ठीक है। बिकॉज मतलब क्योंकि, क्योंकि जो जुगनू था वो बच्चे की स्थायी निराशा को दूर कर रहा था, इसलिए लड़का उसे मित्रवत उपस्थिति के लिए पुकार रहा था। इसलिए बच्चे ने कहा था कि इसकी मित्रवत उपस्थिति है, ठीक है, क्योंकि ये बच्चे की, लड़के की निराशा को दूर कर रहा था, ठीक है। लड़के ने जुगनू को मित्रवत उपस्थिति के रूप में पुकारा था क्योंकि इसने उसकी स्थायी निराशा को दूर किया था, ठीक है। क्योंकि बच्चा उदास था, उसे नींद नहीं आ रही थी और जुगनू ने जब प्रवेश किया है उसके कमरे के अंदर और वो चारों तरफ टिमटिमा कर, चारों तरफ वो टिमटिमा रहा था, उसकी रोशनी चारों तरफ वो रोशन कर रहा था रूम को, इससे बच्चे को अच्छा लगा और उसकी निराशा दूर हो गई, ठीक है। तो the boy called firefly a friendly presence because it display, dispelled, ठीक है, डिस्पेल्ड मतलब दूर करना, हिज सेटल्ड ग्लूम, ठीक है, सेटल्ड मतलब जो स्थायी हो चुकी थी, ग्लूम कहते हैं निराशा को, उसकी स्थायी निराशा को जम, जो जुगनू था वो दूर कर रहा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, अब फोर्थ में आपसे पूछा गया है कि हाउ कैन यू से, ठीक है, हाउ कैन यू से आप कैसे कह सकते हैं, हाउ कैन यू से से मतलब कहना, that the boy did not want to firefly to leave his room, ठीक है। आप कैसे ये कह सकते हैं कि बच्चा जो था, लड़का जो था, वो जुगनू को अपने कमरे से नहीं जाने देना चाहता था या नहीं छोड़ना चाहता था, ठीक है। Why did not want, want मतलब चाहना, लड़का नहीं चाहता था। द फायरफ्लाई, ठीक है, जुगनू, टू लीव, लीव मतलब छोड़ देना, हिज रूम की जो फायरफ्लाई था, जुगनू था, वो उसके रूम को छोड़ दे। आप ऐसा, आपको कैसे लगता है, हाउ कैन यू से, आप ऐसा कैसे कह सकते हैं कि बच्चा ये चाहता था कि जो फायरफ्लाई है वो रूम को उसके ना छोड़े, ठीक है। तो क्यों चाहता था वो? क्योंकि जुगनू उसकी उदासी को कम कर रहा था, ठीक है। तो ये आप फोर्थ का आंसर लिखेंगे यहाँ पे। वी कैन से, हम कह सकते हैं, वी कैन से मतलब हम कह सकते हैं, that the boy did not want to fly to leave his room, ठीक है, कि बच्चा नहीं चाहता था, लड़का नहीं चाहता था द फायरफ्लाई जुगनू को, ठीक है, ठीक है, कि जुगनू उसके रूम को छोड़े, ठीक है, बच्चा नहीं चाहता था कि जुगनू उसके रूम को छोड़े। As he had left the window open, क्योंकि उसने अपनी खिड़की को खुला छोड़ दिया था, ठीक है, एज जैसे कि ही हैड लेफ्ट, उसने छोड़ दिया था, लेफ्ट मतलब छोड़ना, ही हैड लेफ्ट उसने छोड़ दिया था, द विंडो ओपन खिड़की को खुला छोड़ दिया था, फॉर इट इसके लिए, किसके लिए, टू रिटर्न ताकि वो वापस आ सके, ठीक है। ऐसा हम इसलिए कह सकते हैं कि लड़का जो था वो जुगनू को अपने कमरे से नहीं जाने देना चाहता था या नहीं छोड़ना चाहता था, क्योंकि वो इसलिए कह सकते हैं एज जैसे कि हमने देखा स्टोरी में कि लड़के ने अपनी खिड़की को खुला छोड़ दिया था इस आशा से, इस उम्मीद से कि शायद जो फायरफ्लाई है, जुगनू है, वो वापस आ जाए, ठीक है। तो आप इसका आंसर क्या लिखेंगे फोर का, we can say that why did not want to fly firefly to leave his room as he had left the window open for it to return, ठीक है। हम ऐसा कह सकते हैं कि लड़का जुगनू से अपना कमरा छुड़वाना नहीं चाहता था, वो नहीं चाहता था कि जुगनू उसका कमरा छोड़कर जाए, क्योंकि उसे उसने पुनः आने के लिए खिड़की को खुला छोड़ दिया था, ठीक है। चलिए आई होप आपको ये समझ में आए होंगे। एक्टिविटी टू, अब इसकी सेकंड एक्टिविटी है, ठीक है। ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा पर आप देख लीजिए क्योंकि सारे ज़्यादा बड़ा नहीं है, बस दो एक्टिविटीज़ की और बची हैं, ठीक है, वो हो जाएंगी फटाफट। Fill in the blanks choosing appropriate word from the box. अब यहाँ पर आपको कुछ बॉक्स में वर्ड दिए गए हैं जिन्हें आपको इन सेंटेंस में लिखते हुए कंप्लीट करना है। ये जो ब्लैंक दिए हैं यहाँ आपको फिल करना है। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या करना है। First is My uncle is so tall, मेरे अंकल बहुत लंबे हैं। सो टॉल मतलब, टॉल का मतलब लंबे होता है, सो टॉल मतलब बहुत लंबे। मेरे अंकल बहुत लंबे हैं। That he can touch, touch मतलब छूना, इसलिए वो छू सकते हैं। दैट ही कैन टच, वो छू सकते हैं। दा क्या छू सकते हैं? जो लंबा इंसान होगा वो क्या छू लेगा? छत को छू सकता है इसके हिसाब से। स्लीपलेस नहीं होगा, सॉफ्टली नहीं होगा, ब्रिज नहीं होगा, डिस्पेल भी नहीं होगा, ठीक है। स्लीपलेस का मतलब होता है नींद ना आना, अनिंद्रा। सॉफ्टली मतलब होता है मंद मंद, ठीक है। सीलिंग का मतलब होता है छत और ब्रिज मतलब होता है ठंडी हवा। डिस्पेल का मतलब क्या होता है? डिस्पेल का मतलब होता है, डिस्पेल का मतलब दूर करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा आपके हिसाब से? यहाँ पे सीलिंग आएगा, क्योंकि उनकी हाइट ज़्यादा है तो वो छत को छू सकते हैं, ठीक है। उनकी हाइट ज़्यादा होने के कारण वो क्या कर सकते हैं? वो छत को टच कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे लिखेंगे सीलिंग छत के लिए, ठीक है, C E I L I N G ceiling, ठीक है। Next second is everyone like cool dash in summer season. Everyone मतलब सभी लोग, लाइक मतलब पसंद करते हैं, कूल मतलब ठंडा, ठीक है। कब? समर सीजन, गर्मियों के दिनों में सभी लोग ठंडे को, ठंडा सभी को अच्छा लगता है, सब लोग लाइक करते हैं। लेकिन क्या ठंडा? ठंडी ब्रीज, ठंडी मंद मंद हवा, ठीक है। ठंडी मंद मंद हवा को सभी लोग गर्मियों के सीजन में पसंद करते हैं। और मंद मंद हवा को क्या बोलते हैं? ब्रीज, ठीक है। B R E B R double E Z E breeze, ठीक है। गर्मियों के दिनों में ठंडी ठंडी हवा सबको अच्छी लगती है ना, हल्की हल्की। थर्ड इज ग्रांड माँ टोल्ड अस, दादी माँ ने हमसे कहा, टोल्ड मतलब कहना, अस मतलब हमें, ग्रांड माँ कहते हैं दादी माँ को, ठीक है। दादी माँ ने हमसे कहा an inspiring story, inspiring story, ठीक है। इंस्पायरिंग का मतलब क्या होता है? प्रेरणादायक, ठीक है। जो ऐसी जो कहानियाँ जो कि हमें प्रेरित करें, ठीक है। तो दादी माँ ने हमसे कहा या हमें सुनाई एक प्रेरणादायक कहानी, to the dash our fear of darkness. Darkness कहते हैं अंधेरे को, फियर कहते हैं डर को। हमारे डर को क्या करने के लिए? हमारे डर को दूर करने के लिए। और दूर करने के लिए क्या आया था? डिस्पेल। तो आप यहाँ क्या भरेंगे? Dispel, D I S P E L, dispel, ठीक है। तो ग्रांड माँ told us an inspiring story to dispel our fear of darkness. हमारे अंधेरे से डर लगने को, हमें अंधेरे से डर लगता था, उसे दूर करने के लिए ग्रांड माँ ने, दादी माँ ने हमें एक प्रेरणादायक कहानी सुनाई, ठीक है। फियर डर कहते हैं, डार्कनेस कहते हैं अंधेरे को। Fourth is as There were so many mosquitoes in the room. Mosquitoes किसको बोलते हैं? मच्छरों को। मॉस्किटो का मतलब क्या होता है? मच्छर, ठीक है। As there were so many mosquito, सारे, ठीक है। सो मैनी का मतलब क्या होता है? बहुत सारे, बहुत सारे मच्छर। कहाँ मच्छर आ जाते हैं? तो मच्छर कमरे में आ जाते हैं बहुत सारे। इन द रूम, मेरे कमरे में बहुत सारे मच्छर आ गए, ठीक है। There, there were so many mosquito in the room, room में बहुत सारे मच्छर थे। I had a dash night, ठीक है। जब मच्छर कैसे आ जाएंगे रूम में, ठीक है, जब मच्छर आपके कमरे में बहुत सारे आ जाएंगे तो क्या होगा, आपको क्या नहीं होगा, आपको रात में नींद नहीं आएगी, क्योंकि मच्छर काटेंगे और आपको नींद नहीं आएगी। फिर नींद नहीं आएगी तो आप क्या करेंगे, मॉस्किटो चलाएंगे, ठीक है, मच्छरों को भगाने के लिए। तो ये सेंटेंस में क्या होगा कि as there were so many mosquito in the room, मेरे कमरे में ढेर सारे मच्छर आ गए। आई हैड स्लीपलेस नाइट, और मेरी पूरी रात मैं जागने में गुजार दी, मुझे पूरी रात नींद नहीं आई, पूरी रात मेरी अनिंद्रा में गुजर गई, ठीक है। स्लीपलेस का मतलब होता है अनिंद्रा, नींद ना आना, ठीक है। तो पूरी रात हमने अनिंद्रा में गुजारी क्योंकि बहुत सारे मच्छर थे मेरे कमरे में और हम इसकी वजह से सो नहीं सके। तो ये आपकी सेकंड एक्टिविटी खत्म होती है। इस चैप्टर की बस लास्ट एक्टिविटी और आपकी बची हुई है, एक्टिविटी थर्ड, ठीक है। अब थर्ड एक्टिविटी में आपसे क्या पूछा गया है कि सपोज करो, कल्पना करो, ठीक है, this firefly can speak like you. ये जो फायरफ्लाई है, ये जो जुगनू है, वो आपकी तरह बोलता है, ठीक है। स्पीक मतलब बोलना, लाइक अस, ये हमारी तरह बोल सकता है। ऐसी हम इमेजिन करें, ऐसी कल्पना करें कि ये जो जुगनू है वो हमारी तरह बोलता है। इमेजिन, कल्पना करना, इमेजिन का मतलब होता है कल्पना करना। If it enters your room, यदि ये आपके कमरे में प्रवेश करता है, इंटर का मतलब प्रवेश करना। When you are about a sleep, जब आप सो रहे हो, या when you are about to sleep, या आप सोने के बारे में सोच रहे हो, आप सोने जा रहे हो। व्हाट विल यू आस्क, आप क्या कहेंगे, ठीक है। व्हाट विल यू आस्क, आप क्या कहेंगे या क्या पूछेंगे। इट, आप इससे क्या पूछेंगे। And how would it response, और आपको क्या रिस्पॉन्स मिलेगा, आपको क्या जवाब मिलेगा। राइट अ पॉसिबल डायलॉग, आपको पॉसिबल जो आपको लगता है, जो आपको संभावना लगती है, उस तरह के आपको डायलॉग लिखने हैं, ठीक है। डायलॉग किसे कहते हैं? सेंटेंस फॉर्म में, जैसे कि दो लोग आपस में बात करते हैं। बिटवीन यू एंड फायरफ्लाई, कि आप और फायरफ्लाई के बीच में, फायरफ्लाई के बीच में जो भी बात होती है उस तरह से आपको लिखने हैं। कितने डायलॉग लिखते हैं, कितने सेंटेंस लिखने हैं, पाँच से छः।
सेंटेंस लिखने हैं यहाँ आपको, तो आप कोई सेंटेंस बना सकते हैं, ठीक है। या कुछ सेंटेंस आपकी हेल्प के लिए बने, बनाए हैं मैंने, और यहाँ पे आप कोई भी अपनी मर्जी से बना सकते हैं, ठीक है। आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप बना सकते हैं। जैसे कि आप स्टार्टिंग कर सकते हैं कि फायरफ्लाई, ठीक है, फायरफ्लाई जो, जो फायरफ्लाई बोलता है, फायरफ्लाई जैसे ही इंटर करेगा, ठीक है, इंटरिंग मतलब प्रवेश करना, एंड लुकिंग एट मी, ठीक है, जो फायरफ्लाई है जो कि जुगनू है वो प्रवेश करता है और लुकिंग एट मी और मुझे देखता है, ठीक है। जब कोई अंदर आता है तो आपको देखता है ना, तो आपको देखेगा। हेलो वाह और why are you so sad, आप इतने दुखी क्यों हैं। सैड मतलब दुखी, वाई मतलब क्यों, why are you so sad, आप इतने दुखी क्यों हैं, आप इतने परेशान क्यों हैं। आई, अब मैं क्या कहूँगा, लेंग लेटा हुआ, ठीक है, मैं लेटा हुआ हूँ, लेंग मतलब पड़ा होना, लेटा होना। No no I am well, नहीं नहीं कुछ नहीं, मैं अच्छा हूँ, ठीक है। आई वेल मतलब मैं अच्छा हूँ, नो नो मतलब कुछ नहीं। फायरफ्लाई, अब जुगनू क्या कहेगा, you are not enjoying today, आप आज का आनंद नहीं ले रहे हैं। You are not enjoying, enjoying मतलब आनंद लेना, टुडे मतलब आज का, आप आज का आनंद नहीं ले रहे हैं। आई, अब मैं क्या कहूँगा, I am tired, मैं थका हुआ हूँ, टायर्ड मतलब थका हुआ होना। I want to sleep, मैं सोना चाहता हूँ। फायरफ्लाई, अब फायरफ्लाई जुगनू क्या कहेगा, I will twinkle to make you happy, मैं टिमटिमा कर आपको खुश कर दूंगा, ठीक है। हैप्पी मतलब प्रसन्न कर देना, मेक मतलब कर देना, ठीक है, मैं टिमटिमा के आपको प्रसन्न कर दूंगा। आई, मैं क्या कहूँगा, प्लीज डोंट डू दिस, कृपया ऐसा मत करो। डू दिस मतलब मत करो, ठीक है, कृपया ऐसा मत करो। प्लीज डोंट डू दिस, कृपया ऐसा मत करो। फायरफ्लाई, अब फायरफ्लाई क्या कहेगा, it means you are unhappy, इसका मतलब है कि आप अनहैप्पी हैं, आप खुश नहीं हैं। I will dispel your gloom, मैं आपकी निराशा को, आपकी उदासी को दूर कर दूंगा। आई एंग्रली, गुस्से से मैं बोलता हूँ, एंग्रली कहते हैं गुस्से को, ठीक है। लीव मी अलोन, मुझे अकेला छोड़ दो। लीव मतलब छोड़ देना, मी मतलब मुझे, अलोन मतलब अकेला, मुझे अकेला छोड़ दो। I want to take a sound sleep, मैं शांति से सोना चाहता हूँ, ठीक है, मुझे अकेला छोड़ दो, मैं शांति से सोना चाहता हूँ। साउंड स्लीप का मतलब होता है गहरी नींद, ठीक है, याद रखेंगे आपसे आप। साउंड स्लीप का मतलब क्या होता है, गहरी नींद, ठीक है।
मैं गहरी नींद सोना चाहता हूँ, इसलिए आप मुझे अकेला छोड़ दो। फायरफ्लाई, अब फायरफ्लाई क्या कहेगा? फायरफ्लाई कहेगा कि ओके ठीक है, I am going away, मैं अब जा रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हैं या आप अपनी मर्जी जो आपको अच्छा लगता है वैसे आप कर सकते हैं, ठीक है। आप खुद से बना सकते हैं सेंटेंस। तो ये आपका थर्टीन चैप्टर खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो से हम फोर्टीन चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching.